हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बालूशाही की रेसिपी जो कि मैंने गेहूँ के आटे से बनाई है। ये बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए हम 1 कप गेहूँ के आटे को मिक्सर के जार में डालेंगे और फिर उसी कप से 1 कप हम सूजी भी डालेंगे और एक चौथाई कप मैंने चीनी डाला है। आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं चीनी। और इन सबको हम अच्छे से पीस लेंगे ताकि इसका मैदे जैसा टेक्सचर हो जाए। तो ये देखिए, इस तरह का बारीक हमें पीस लेना है। फिर उसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर और नमक डाल देंगे और फिर हम इसमें 4 बड़े चम्मच घी ऐड करेंगे। फिर इन सबको हम अच्छे से मिक्स करके अच्छे से मोइन कर लेंगे। तो ये अच्छे से मोइन हो गया है। हाथों में भी इस तरह से लेने पर ये अच्छे से बनने लगा है, ये देखिए। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक मीडियम डो तैयार कर लेंगे। तो इसे कुल मिलाकर मैंने 4 बड़े चम्मच के करीब पानी इसमें ऐड कर दिया है और फिर इसे हम इस तरह से इकट्ठा करेंगे। इसे गूंथेंगे नहीं, इस तरह से बस इकट्ठा कर लेना है। और फिर इकट्ठा करने के बाद हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। तब तक के लिए हम बना लेते हैं चाशनी। तो ये चाशनी बनाने के लिए मैंने एक पैन में 2 कप के करीब चीनी डाल दिया है और उसी कप से 1 कप हम पानी डालेंगे और गैस को लो टू मीडियम पे रख के इसे अच्छे से उबाल लेंगे। और फिर जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगी, इसमें चुटकी भर हम food colour ऐड करेंगे। तो ये मैंने ऑरेंज food colour डाला है और एक चौथाई चम्मच के करीब ilaichi powder डालेंगे। आप 2 से 3 इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं। और इन सबको तब तक उबालना है जब तक कि ये एक तार वाली चाशनी ना बन जाए। तो इसे उबालते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं और ये देखिए, ये एक तार बन रही है। तो अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देते हैं। तो 10 मिनट के बाद ये डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे हम, अ, थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और फिर इसे इस तरह से हाथों की सहायता से इस तरह से हम इसे गोल घुमाते हुए इसे चपटा कर लेंगे और बीच में हम उंगली की सहायता से छेद कर देंगे। तो इसी तरह से सारे हम बना लेंगे और फिर इन सबको हम डीप fry करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर।
तो इसे एक तरफ से अच्छे से fry होने के बाद हम इसे पलटकर दूसरे तरफ भी अच्छे से fry कर लेंगे। और इसमें अच्छे से कलर आने लगा है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए अंदर तक अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद हम चाशनी में डालेंगे। तो चाशनी थोड़ा सा हमारा ठंडा हो गया था तो इसे मैंने हल्का सा गुनगुना कर लिया है। और ये जो हमारा जो बालूशाही है इसे मैंने ठंडा कर लिया था, क्योंकि ठंडा होने के बाद ही ये अच्छे से कड़ा हो जाता है, नहीं तो ये ये भी सॉफ्ट ही रहता है। जैसे ही आप fry करके निकालोगे वैसे ही ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है। तो इसे ठंडा होने दें, उसके बाद ही चाशनी में डालें। और फिर 10 मिनट के लिए हम चाशनी में ऐसे ही छोड़ देंगे, दोनों तरफ से अलटते पलटते हुए। और फिर 10 मिनट के बाद इन सबको हम निकाल लेंगे। तो ये हमारी बालूशाही बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.